जय स्वामीनारायण दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी दर्शकों का स्वागत करते हैं। हमारे आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं गेहूं की कुरडई बनाना। इसके लिए आपको गेहूं ले लेना है। याद आपको इतना रखना है कि ये गेहूं मोटे होने चाहिए और इस गेहूं को आपको तीन दिन के लिए भिगा देना है। आप यहाँ पे देख सकते हैं तीन दिन के बाद गेहूं इस प्रकार से मोटे फूल चुके हैं। अब हम इसमें का जो पानी है वो निथार लेंगे। जितना मोटा ये गेहूं होगा, चीक जो है उतना ही अच्छा निकलेगा। इसके बाद हमें जो गेहूं है उसको हाथों से ऐसे चूर लेना है इस प्रकार से। आपको इसे अच्छे से चूरना है ताकि इसमें एक भी जो गेहूं है वो साबित ना रह जाए। यहाँ इस प्रकार से, यहाँ पे देखिए कितना अच्छा चीक निकल रहा है। ये होने के बाद हमें इसे छन्नी से छान लेना है ताकि चीक अलग हो जाए और जो उसका छिलका बच रहा है वो अलग रह जाए। कभी-कभी ऐसा होता है कि छन्नी से छानने के बाद भी जो छिलका है, जो बहुत ज़्यादा बारीक होता है, वो चीक के साथ चला जाता है। इसके लिए हमें क्या करना है, छन्नी से छानने के बाद एक जो कॉटन का कपड़ा है साफ़ सुथरा, उसे लेना है और उसे फिर से एक बार छानना है। कपड़े से जो चीक है वो बहुत अच्छी तरीके से छन जाता है, जिसकी वजह से हमें बहुत फाइन सा चीक मिल जाता है। इसके बाद हमें गर्म पानी करना है। आपको गर्म पानी अंदाजे से लेना है, जितना आपका चीक होगा उससे डबल पानी आपको लेना है और उसे अच्छे से गर्म करना है।
Add salt.
जैसे ही वो पानी गर्म हो जाएगा, आपको जो चीक है उसमें डाल देना है और अच्छे से उसको फेंटना है। आपको याद यहाँ पे रखना है कि आपको इसको फेंटते रहना है। अगर आप इसको अच्छे से फेंटेंगे नहीं तो यहाँ पे गांठे-गांठे तैयार हो जाएंगी। और अगर आपको गैस पे नहीं जम रहा है फेंटने के लिए तो आप इसको थोड़ी देर के लिए नीचे रख के, जब ये जमने लगेगा तो आप इसको नीचे रख के भी फेंट सकते हैं ताकि जो इसमें गोले जमते हैं तो वो ना जमे। देखिए यहाँ पे। और जब आपको लगने लगे कि ये चीक पक चुका है तब आप इसको जो सेव का साँचा होता है, जो हम दिवाली में यूज़ करते हैं, उसी सांचे में भरकर आपको कुरडई बना लेनी है और इसे कड़क धूप में सूखने देना है। यहाँ पर हमारी कुरडई सूख चुकी है। आप देख सकते हैं कितनी सफ़ेद आई है ये कुरडई। इसी प्रकार आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें और इसे तलकर आम रस के साथ इसका आनंद लें। अगर आपको हमारा आज का ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें और कमेंट करना ना भूलें।